क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और प्रेस करो इस बेल आइकन पे ताकि आप देख सको वीडियो सबसे पहले। Hello guys, welcome to my YouTube channel. जैसे कि लास्ट वीक मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि Pubg Tournament के एप्लीकेशन के बारे में। तो ये एप्लीकेशन के बारे में आप देख सकते हो, मैंने वीडियो बनाया था और इस वीडियो में मैंने कुछ स्क्रीनशॉट बताए थे और जो एप्लीकेशन पे हमारा काम चालू था और Pubg Tournament का एप्लीकेशन हम क्रिएट कर रहे थे जो कि विथ एडमिन पैनल के साथ में, जैसे कि उसमें मैच वगैरह कैसे अपडेट करना है। तो इस वीडियो में मैं वो पूरा एप्लीकेशन का डेमो दिखाऊंगा, उसमें आपको मैच अपडेट कैसे करना है उसका एडमिन पैनल भी दिखाऊंगा और जो लोग ज्वाइन करेंगे, जो लोग हमारे है ना पे करके बाद में हमारे साथ टूर्नामेंट खेलेंगे, उनको रूम आईडी पासवर्ड कैसे मिलेगा वो सब चीज़ें दिखाऊंगा और पेमेंट वगैरह कैसे ऐड होगी वो सब चीज़ें दिखाऊंगा इस एप्लीकेशन के बारे में, जो कि Pubg Tournament application के बारे में। और वो एप्लीकेशन का डेमो लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्योंकि मैंने ये वीडियो बनाया था तो जो कि लास्ट वीक से काफ़ी मुझे मैसेज आने लगे, तो कुछ लोगों को मैंने डेमो सेंड भी किया, पर उन्हें बताना था कि यार इसमें वर्क कैसे करना है, इसके अंदर ज्वाइन कैसे कराना है, इसके अंदर ना अपडेट्स कैसे करने हैं, कैसे नोटिफिकेशन सेंड होगी, तो वो सब चीज़ प्रोसेस एक एक को बताना बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जा रहा था। तो इसके लिए मैंने सोचा ये वीडियो बता, बना देता हूँ कंप्लीटली, तो जिसके अंदर एडमिन पैनल और जो लोग ज्वाइन करेंगे उसको रूम आईडी पासवर्ड बस उनको ही दिखे, बाकी किसी को ना दिखे। तो वो सब चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताना हूँ। तो इस वीडियो को पूरे एंड तक देखिए, हो सके थोड़ा सा लंबा हो जाएगा पर आपको प्रॉपर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो उसके पहले मैं बता दूं, आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं बहुत सारे एप्लीकेशन डेवलपमेंट के रिलेटेड वीडियो लेके आता रहता हूँ, तो आप देख सकते हो मैक्रोइड पे कैसे एप्लीकेशन डेवलपमेंट करने का, डेटाबेस वगैरह कनेक्शन और भी बहुत सारे प्रोफेशनल डिजाइन वगैरह कैसे करने, तो वो सब चीज़ें मैं वीडियो लेके आता हूँ। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब मैं आपको डायरेक्ट मेरे मोबाइल स्क्रीन पर लेके जाता हूँ, जिसमें मैंने तीन मोबाइल स्क्रीन आपको दिखाने वाला हूँ, एडमिन पैनल और दो जो यूजर यूज़ करेंगे, एक ज्वाइन होएगा और एक विदाउट ज्वाइन होगा, और दोनों में से किसको दिखेगा किसको नहीं दिखेगा, रूम आईडी पासवर्ड वो सब मैं शो करूंगा। तो आप देख सकते हो आपको मेरे कंप्यूटर के सामने तीन मोबाइल स्क्रीन दिख रही है। तो जो फर्स्ट वाली मोबाइल स्क्रीन दिख रही है इसके अंदर एडमिन पैनल का ऐप है, और जो दो मोबाइल स्क्रीन दिख रही है इसके अंदर जो कि मेरा Pubg Tournament का एप्लीकेशन है। तो मैं एडमिन पैनल का ऐप ओपन कर लेता हूँ और आप देख सकते हो ये Pubg Tournament का एप्लीकेशन भी मैं ओपन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो मेरा एडमिन पैनल का ऐप और दोनों Pubg Tournament के एप्लीकेशन ओपन हो गए। तो आप देख सकते हो जैसे ओपन होगा तो इसके अंदर मैंने दो कार्ड व्यू लगाए, मतलब एक साथ में आप दो टूर्नामेंट रख सकते हो। आप एक बजे टूर्नामेंट रख रहे हो, बाद में फिर दो बजे का टाइमिंग दे रहे हो, तो दो बजे के बाद में फिर वापस आप साइमन दूसरा टूर्नामेंट रख सकते हो। तो इस तरह आप दो टूर्नामेंट साथ में रख सकते हो। ये देख सकते हो दोनों एप्लीकेशन के अंदर मैंने ये शो कराए हुए हैं। अब मैं आ जाता हूँ जैसे कि एडमिन पैनल जो कि फर्स्ट नंबर मोबाइल में आप देख सकते हो, तो इसके अंदर ये एडमिन पैनल है, इसके अंदर है ना सबसे पहले ये टूर्नामेंट आप देख सकते हो जो ये हाइड और शो, तो आप देख सकते हो ये एक नंबर लिखा हुआ है, इधर दो नंबर लिखा हुआ है, तो इसे आप हाइड भी कर सकते हो और शो भी करा सकते हो। तो इधर आप देख सकते हो अभी फिलहाल शो हो रहा है, तो मैच वन मैच टू के बगल में आपको हाइड और शो के बटन दिख रहे हैं। अब इस पर मैं क्लिक करता हूँ, जैसे कि मैच वन पे क्लिक करता हूँ, ये हाइड पे क्लिक करता हूँ, तो आप देख सकते हो अब ये हाइड हो जाएगा, जो कि टूर्नामेंट दोनों के मोबाइल से, जो कि दोनों में से फर्स्ट फर्स्ट वाले दोनों टूर्नामेंट हाइड हो जाएंगे।
तो आप देख सकते हो दोनों मोबाइल में से जो कि फर्स्ट वाला कार्ड व्यू था वो हाइड हो चुका है। अब समझ लीजिए दूसरा भी हाइड करना मतलब आपके टूर्नामेंट आपके हंड्रेड ज्वाइन हो चुके सक्सेसफुली और बाद में इसे आपको हाइड करा देना है। तो आप देख सकते हो, अब मैं आप देख सकते हो मैच टू के बगल में मैं हाइड पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैंने हाइड पे क्लिक किया वैसे आप देख सकते हो इन दोनों में से जो कि दोनों टूर्नामेंट हाइड हो चुके हैं। अब मैं वापस से इसे शो करा देता हूँ, जो कि मैच वन के बगल में मैं क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो वापस दोनों मोबाइल में शो हो गए। तो इस तरह ये सबसे पहला हाइड और शो का भी मैंने लगाया हुआ है, पर ये ज़रूरी नहीं है, आप चाहो तो इसे हाइड कर सकते हो या फिर शो करा सकते हो। मतलब आपने ना अमाउंट कम ज़्यादा डाल दिया हो तो आपको हाइड करना है, मतलब लोग इसे ज्वाइन ना कर पाए, तो इसकी वजह से ये दोनों मैंने बटन लगाए हुए हैं। अब ये तो आपको समझ में आ गया, तो ये दोनों मैच को मैं शो करा देता तो आप देख सकते हो ये दोनों मोबाइल के अंदर जो कि नीचे वाला देख सकते हो, सेकंड वाला देख सकते हो, ये वाला भी शो हो गए ये दोनों मोबाइल के अंदर। अब मैं आपको जैसे कि इसके अंदर मैच अपडेट कैसे करने हैं, तो इधर आप देख सकते हो winning prize per kill, entry fees, squad version, map, Erangel, और आप देख सकते हो टाइमिंग और कौन सा बैटल सोलो की स्क्वाड आप क्या रखना चाहते हो वो अपडेट कैसे करना है। तो वो अपडेट करना बहुत ही सिंपल है। इधर आप देख सकते हो एडमिन पैनल में मैंने जो कि सभी का एक एक जो कि टेक्स्ट बॉक्स दिया हुआ है, तो इसके अंदर आपको डालना है जो, जो आप सोलो रखना चाहते हो। तो जैसे मैं फिल कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो मैंने है ना जो कि मैच वन जो कि आप देख सकते हो कार्ड वन के अंदर मैंने ये इधर फिल कर दिया। अब इस डेटा को अपडेट करना, तो इधर आप देख सकते हो अपडेट डेटा पे मैं क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद यूजर जब एप्लीकेशन बंद किया रहेगा, मतलब ये एप्लीकेशन अभी क्लोज है, तो इस एप्लीकेशन को मैं वापस से ओपन करता हूँ। तो ओपन करने के बाद आप देख सकते हो जो कि टेन थाउजेंड के करीब कुछ है, वहाँ है ना विनिंग प्राइस लिखा होता है, तो जो वो हंड्रेड हो जाएगा और सोलो हो जाएगा स्क्वाड की जगह पर। टाइमिंग जो कि है ना ट्वेल्व फेब मैंने ये डेट डाला और ट्वेल्व पी एम डाला हुआ है, तो इस हिसाब से वो टाइमिंग सेट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो जैसे कि मैंने सोलो डाला और ट्वेल्व फेब डाला, विनिंग प्राइस डाला, पर किल डाला, एंट्री फीस डाला और ये देखो टाइप और वर्जन, तो ये हमारा चेंज हो चुका है सक्सेसफुली। तो यूजर जब भी मत, तो यूजर जब भी एप्लीकेशन को क्लोज कर देगा, बाद में वापस ओपन करेगा तो तब ये देख सकते हो इस तरह का मैच अपडेट हो चुका है। और यही मैच आप है ना वन सिग्नल नोटिफिकेशन से भी सेंड कर सकते हो। ये वन सिग्नल नोटिफिकेशन क्या होता है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देख सकते हो जैसे मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे आपको ये वन सिग्नल नोटिफिकेशन है, तो आप ऊपर से भी सेंड कर सकते हो नोटिफिकेशन यूजर को, जैसे कि ना new match is updated, please check your application. तो यूजर जैसे क्लिक करेगा नोटिफिकेशन पे एप्लीकेशन सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा। तो मैंने इधर एक मैच, ये मैंने इधर एक नोटिफिकेशन सेंड किया हुआ, उसे मैं वापस से रीसेंड करता हूँ और आपको दिखाता हूँ किस तरह का वो नोटिफिकेशन दिखेगा। तो आप देख सकते हो जैसे मैंने कंफर्म पे क्लिक किया तो इधर आप देख सकते हो जो कि वाइब्रेट हुआ मोबाइल, और इधर आप देख सकते हो hi new match is updated, hi new match is updated. तो इस नोटिफिकेशन के बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बनाया हुआ है, तो आप देख सकते हो ऊपर ये बेल आइकन का बटन जो कि बेल आइकन जैसा दिख रहा है, वहाँ आपको अपना लोगो कैसे लगाना है और वो नोटिफिकेशन को प्रोफेशनल कैसे दिखाना है, तो वो उसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इस नोटिफिकेशन के अंदर आप कोई भी लिंक भी सेंड कर सकते हो, जैसे कि आप यूट्यूब लाइव की लिंक भी सेंड कर सकते हो, कोई वेबसाइट की लिंक भी सेंड कर सकते हो, कोई रिजल्ट शो करा रहे हो लास्ट वीडियो के वो भी आप सेंड कर सकते हो। तो इस नोटिफिकेशन से आप ये सब चीज़ें कर सकते हो। और ये यही चीज़ें जो कि वीडियो आपको कोई लाइव दिखाना है और कोई यूट्यूब वीडियो आपको जैसे कि लाइव है ना एप्लीकेशन के अंदर शो कराना, वो जो कि एडमिन पैनल के अंदर भी मैंने क्रिएट किया हुआ है। तो ये आपको सबसे पहला समझ में आ गया रहेगा। अब आप देख सकते हो जैसे मैच वन मैच टू का आपको समझ में आ गया रहेगा। अब इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि है ना अपडेट और चेक एंट्री, ये अपडेट और चेक एंट्री का आपको दो स्लॉट मिलते हैं इधर। तो ये अपडेट और चेक एंट्री क्या है, तो सबसे पहला जो कि स्लॉट वन जो कि मैच वन का चेक एंट्री पे आप क्लिक करोगे तो इधर आप देख सकते हो टोटल स्लॉट लिखा हुआ वहाँ इलेवन आ जाएगा। ये इलेवन कौन सा है, इधर आप देख सकते हो इलेवन लोग ज्वाइन किए रहेंगे सक्सेसफुली, वो इलेवन आपको इधर देखने को मिल जाएगा। और यही चीज़ आपको है ना इसका चेंज करने का, जैसे ये देख सकते हो दोनों मोबाइल स्क्रीन के अंदर आप देख सकते हो इलेवन इलेवन है और इधर आपको जीरो कर देना है। तो इधर आपको एंटर करना है जीरो, बाद में फिर अपडेट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप अपडेट पे क्लिक करोगे तो दोनों मोबाइल के अंदर से जीरो हो गया, तो जितने भी यूजर आपका एप्लीकेशन यूज करके सबका जीरो हो जाएगा। और इधर आप देख सकते हो जैसे कि मैं नाइन्टी नाइन लिख देता हूँ, हंड्रेड लिख देता हूँ, जैसे आप देख सकते हो मैं हंड्रेड कर देता हूँ, तो जैसे हंड्रेड यूजर सक्सेसफुली ज्वाइन हो जाएगा तो हमारा क्या होता है आप देख सकते हो हंड्रेड यूजर देख सकते हो दोनों मोबाइल में सक्सेसफुली आ गए तो नो स्पॉट लेफ्ट, और देख सकते हो ये हंड्रेड हंड्रेड टोटली ज्वाइन हो चुके हैं। तो इधर से आप जब आपका ये इधर आप चेक एंट्री करते रहना है, जब आपका हंड्रेड हो जाएगा तो इधर आपको है ना इसे हाइड कर देना मैच वन के स्लॉट को, और उसके बाद मैच कंप्लीट होने के बाद में फिर आप वापस से इसे जीरो कर देना, जीरो करके वापस लोग इसमें ज्वाइन हो पाए, जो भी आप प्राइस रखो विनिंग प्राइस। तो इस तरह ये जो कि चेक एंट्री का काम करता है। तो ये तो आपको समझ में आ गया रहेगा। अब हम बात करते हैं room ID password. Room ID password सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो यूजर ज्वाइन करेगा उससे ही सिर्फ दिखना चाहिए रूम आईडी पासवर्ड। अब वो कैसे होगा तो मैं देख सकता हूँ इधर एडमिन पैनल के साइड में आ जाता हूँ, रूम आईडी पासवर्ड के बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो देख सकते हो जैसे कि है ना मैं इसे पहले कम कर देता हूँ, जो कि मैंने हंड्रेड किया हुआ है, तो इसे मैं कर देता हूँ टेन। तो आप देख सकते हो दोनों में मैंने टेन कर दिया है। अब इसके बाद मैं रूम आईडी पासवर्ड में आ जाता हूँ, तो इसके अंदर मैं एक मोबाइल में ज्वाइन करूंगा, एक मोबाइल में मैं ज्वाइन नहीं करूंगा। तो जो मोबाइल में मैं ज्वाइन करूंगा उससे ही रूम आईडी पासवर्ड दिखेगी, दूसरे मोबाइल में नहीं दिखेगी। तो इधर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि एक, एक जो मोबाइल है मैंने उसके अंदर डेटाबेस के अंदर four thousand one hundred twenty rupees add करके रखे हुए, और जो दूसरा आप देख सकते हो उसके अंदर फाइव रुपीज़ है, तो उसके अंदर इनसफिशिएंट बैलेंस दिखा देगा। तो इधर मैं वापस से मैच के अंदर आता हूँ, तो मैच के अंदर आने के बाद तो ये मैच वन है, मैच वन के अंदर मैं ज्वाइन करता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे मैं ज्वाइन करता हूँ, ज्वाइन पे क्लिक करता हूँ, इधर आपको सबसे पहले पबजी का यूजर नेम पूछेगा, तो ये मैंने पबजी का यूजर नेम डाल दिया और ये ज्वाइन पे मैंने क्लिक किया। तो आप देख सकते हो ये मेरा ज्वाइन सक्सेसफुल हो गया और उसके बाद मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो वो मेरा ज्वाइन सक्सेसफुल हो गया। और इसके अंदर आप जितने मैच चाहो उतने मैच ज्वाइन कर सकते हो। आपका फ्रेंड ये एप्लीकेशन नहीं यूज़ कर रहा पर वो भी आपके साथ ज्वाइन कराना चाहता है तो आप इसका भी पबजी का यूजर नेम डाल के ज्वाइन करा सकते हो। जो भी अमाउंट रहेगा आपके एप्लीकेशन मतलब आपके वॉलेट के अंदर ऐड हो जाएगा, आपके फ्रेंड का और आपका। तो ये आप देख सकते हो ये दोनों में मैंने ज्वाइन लगा हुआ है। तो आप देख सकते हो इधर जितने ज्वाइन करोगे इधर देख सकते हो फोर दिखेगा और इधर अमाउंट भी कट हो जाएगा, जो कि ज्वाइनिंग का अमाउंट जितना भी रहेगा वो कट हो जाएगा। तो ये मेरा ज्वाइन हो चुका है और इसके अंदर मैं ज्वाइन पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो जैसे कि ज्वाइन पे जैसे मैं क्लिक करूँगा वैसे ही हमारी एक दूसरी स्क्रीन ओपन हो जाएगी इनसफिशिएंट बैलेंस, और इधर आप पेटीएम से ऐड कर सकते हो। तो वो मैं आपको आगे बता देता हूँ। सबसे पहले ये बता देता हूँ कि अब ये रूम आईडी पासवर्ड दिखेगा कैसे। तो इस मोबाइल के अंदर है ना जो कि ज्वाइन नहीं हुए और इस मोबाइल के अंदर जो कि मैंने ज्वाइन किया। अब मुझे इस मोबाइल के अंदर जो कि सेकंड नंबर मोबाइल के अंदर ही मुझे है ना बताना है कि उनका रूम आईडी पासवर्ड। तो वो मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि डेटाबेस के अंदर आपको है ना वहाँ एक चीज़ करना पड़ेगा, वो क्या करना पड़ेगा देख सकते हो। तो आप देख सकते हो मैं आ गया मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पे, तो आप देख सकते हो जो भी ज्वाइन करेगा उसका ईमेल आईडी शो होएगा और इधर आप देख सकते हो रूम आईडी पासवर्ड, इधर रूम आईडी पासवर्ड की इधर आप देख सकते हो नल नल लिखा हुआ है। तो इधर आपको जो भी रूम आईडी पासवर्ड रहेगी, जो लोग ज्वाइन करेंगे उनका ही डेटा इधर दिखेगा। इधर आपको जैसे रूम आईडी समझ लीजिए महेंद्र एस डाल दिया और पासवर्ड मैंने समझ लीजिए वन टू थ्री फोर जो भी आपका पासवर्ड है Pubg Tournament आप क्रिएट कर रहे हो, वहाँ रूम आईडी पासवर्ड क्रिएट कर रहे हो, ये आपको डाल देना। इधर डालने के बाद में आपके जो हंड्रेड यूजर टोटल रहेगी, आप देख सकते हो इधर तो यह बारह ही है, जब आपके हंड्रेड यूजर टोटल ज्वाइन हो जाएगी तो इधर आपको जिस तरह एक्सेल में आप यूज करते हो तो इसी तरह आपको इस सभी को फिल कर देना है। तो आप देख सकते हो ये मैंने फिल कर दिया, तो आप देख सकते हो सभी में रूम आईडी पासवर्ड ये सेट हो गया। अब इसके बाद में फिर आप अपने Admin App में आना है। Admin App में आने के बाद जैसे आप देख सकते हो match one room ID password को विजिबल कराना है, तो इधर मैं शो पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे मैं शो पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो जिसने ज्वाइन किया उसको रूम आईडी पासवर्ड दिख रहा है और जिसने नहीं ज्वाइन किया वो आप देख सकते हो उसका रूम आईडी एंड पासवर्ड जो कि एंटर रूम आईडी और पासवर्ड ये दिख रहा है। तो आप देख सकते हो इधर मैं ये चेंज करके भी दे दूंगा, नल नल करके लिख के दे दूंगा, नो प्रॉब्लम। तो जो लोग ज्वाइन करेंगे उससे ही है ना रूम आईडी पासवर्ड दिखेगा। वो जो लोग ज्वाइन करेंगे उनका डेटाबेस के अंदर उनके आईडी जो रहेगी, उनका यूजर नेम ईमेल एड्रेस रहेगा, वो उनको ही रूम आईडी पासवर्ड दिखेगा। अब ये तो हो गया। और आपको मैं एक और तरीका बताता हूँ जो कि है ना आपको मतलब ज़्यादा आप ईजिली लोगों को मतलब है ना रूम आईडी पासवर्ड दे पाओगे। तो ये तो एप्लीकेशन के थ्रू हो गया, बाहर के थ्रू जैसे देख सकते हो ईमेल के थ्रू। तो ईमेल के थ्रू आपको क्या करना है देख सकते हो, जैसे जो भी यूजर ज्वाइन करेगा उनका user entry one user entry two नाम का मैंने डेटाबेस क्रिएट किया हुआ है। तो इधर आप देख सकते हो इन सभी ईमेल को आपको ऐसा जैसे एक्सेल में आप यूज किया रहोगे तो इसे कॉपी कर लेना है। इसे कॉपी करने के बाद जैसे कि जीमेल के अंदर आना है, जीमेल के अंदर आने के बाद सभी को एक साथ में देख सकते हो इधर पेस्ट कर देना, जितने भी ईमेल है सौ के सौ। और इसके बाद में फिर आपको इधर रूम आईडी एंड पासवर्ड लिख देना है और वो भी आपको इधर से सेंड कर देना है। तो पंद्रह मिनट पहले आप है ना रूम आईडी पासवर्ड एप्लीकेशन के थ्रू भी कर सकते हो और ईमेल के थ्रू भी कर सकते हो, दोनों के थ्रू आपको कर देना है। तो इस तरह आपका मतलब काम और भी इजी हो जाएगा। और ये डेटाबेस मैंने एयरटेबल का यूज़ किया। क्यों मैंने एयरटेबल का यूज़ किया? क्योंकि इसमें बहुत ही बेनिफिट मिलते हैं। अब वो कैसे बेनिफिट मिलते हैं जैसे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो डिवाइस यूजर नेम, तो जो लोग ने ज्वाइन किया है, जो लोग मतलब है ना पाँच किल चार किल हो गया, पाँच किल चार किल सक्सेसफुल होने के बाद और मुझे यूजर नेम फाइंड करना है, तो इधर तो मैंने अभी तो फिलहाल साथ ही जब आपके पाँच सौ छः सौ लोग ज्वाइन हो जाएंगे तो आप एक एक का यूजर नेम ऐसे नहीं देखते जाओगे, तो इधर आपको सर्च करना पड़ेगा, मतलब जो पबजी का यूजर नेम रहेगा वो आपको सर्च करना पड़ेगा। तो इसके थ्रू आप अमाउंट ऐड करोगे। तो इधर आप देख सकते हो जैसे यूजर एंट्री के अंदर उसका देख सकते हो ईमेल एड्रेस है, डिवाइस है, रूम आईडी पासवर्ड है, तो उसका आपको देख सकते हो जैसे कि ईमेल एड्रेस मेरा महेंद्र जो ईमेल एड्रेस है वो देख सकते हो, मैंने इधर ये सर्च किया तो आप देख सकते हो वो ईमेल एड्रेस इधर फाइंड कर देगा। तो आप देख सकते हो इधर मैं सर्च करता हूँ जैसे महेंद्र, तो ये देख सकते हो मैंने महेंद्र फाइंड किया, इसने ज्वाइन किया और इसने पांच जन को किल किया। तो आप देख सकते हो उसकी डिवाइस आईडी है, इसे आपको कंट्रोल ऑल करना है, कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद आपको डिवाइस यूजर नेम में आना है, उसके बाद वापस से इधर वो पेस्ट कर देना है। तो वो आप जैसे पेस्ट करोगे तो वो आपको फाइंड करके दे देगा और उसके वॉलेट के सामने आपको जितना भी अमाउंट ऐड करना है वो ऐड कर देना है। बाद में फिर आप चाहो तो उसे मेल कर सकते हो, जिस तरह मैंने बताया इस तरह उसका डिवाइस आईडी को आप देख सकते हो, डिवाइस आईडी इधर ईमेल भी उसका मिल जाएगा। इधर आपको सर्च करना तो आप देख सकते हो उसका जो ईमेल रहेगा उसके सामने आप देख सकते हो ये ईमेल मिल गया, उसे कॉपी करके आप इसे मेल कर सकते हो कि आपने इतने लोगों को किल किया और आपका अमाउंट इतना ऐड हो चुका है आपके वॉलेट के अंदर। तो आप देख सकते हो इस तरह आप है ना उसका अमाउंट भी ऐड कर सकते हो। तो ये फायर बेस और इसके अंदर डिफरेंट क्या है, इसके अंदर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है। अभी हजारों लोग हैं तो आप इससे ईजिली सर्च कर पाओगे। और फायर बेस के अंदर मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि यूजर है, ये इतने सारे यूजर है, अब इनके अंदर आपको कहीं भी सर्च करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। इधर आप देख सकते हो इधर जेसन इंपोर्ट वगैरह का जो कि फाइल का मिल जाएगा, कहीं भी सर्च करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो इसके वजह से आपको ये चीज़ सर्च करना ज़रूरी है। तो जो भी यूजर जितने को किल करे वो इजीली अमाउंट ऐड कर पाए, इसके लिए एयरटेबल बहुत ही ज़्यादा ईजी और कंफर्टेबल है। तो ये तो आपको समझ में आ गया रहेगा रूम आईडी पासवर्ड का। अब ये यूजर एंट्री वन में आ जाता हूँ और इसी तरह यूजर एंट्री टू, तो ये तो आपको समझ में आ गया रूम आईडी पासवर्ड का। उसके बाद पंद्रह मिनट में पहले आपको रूम आईडी पासवर्ड शो कराना, बाद में आप देख सकते हो आपको Admin App में आना और इधर आप देख सकते हो हाइड पे क्लिक कर देना है। तो दोनों एप्लीकेशन के अंदर से रूम आईडी पासवर्ड हाइड हो जाएगा। तो ये तो आपका जो कि शो हो गया। और इसी तरह सेकंड वाला भी आप देख सकते हो, सेकंड वाला यूजर यूजर एंट्री, इसके अंदर जो भी लोग ज्वाइन करेंगे देख सकते हो इसी के अंदर ये सेकंड वाला स्लॉट है, इसके अंदर जो भी लोग ज्वाइन करेंगे तो इधर यूजर एंट्री टू के अंदर डेटाबेस आएगा। बाद में ये रूम आईडी पासवर्ड के इधर नल नल स्टोर होएगा, तो वहाँ आपको रूम आईडी पासवर्ड पहले में डालना है और आपने एक्सेल तो यूज़ किया ही रहेगा। तो जिस तरह आपकी ये सभी डेटा के अंदर एक साथ वैल्यू फिल करना रहता है, तो जिस तरह आप खींचते हो तो सभी में एक साथ वैल्यू फिल हो जाता है, तो उसी तरह आपको सभी में फिल करना है। बाद में इधर आपको रूम आईडी पासवर्ड सभी के एप्लीकेशन के अंदर शो हो जाएगा जो लोग ज्वाइन करेंगे। तो इस तरह रूम आईडी पासवर्ड शो हो जाएगा। और ईमेल के थ्रू भी मैंने आपको बता दिया है कि आपको ये सब ईमेल को कॉपी करना, कॉपी करके आपको जो कि जीमेल में इधर आप देख सकते हो इधर आपको डालना है और एक साथ में रूम आईडी पासवर्ड सेंड कर देना। तो पचास लोग का एक बार कॉपी कर लीजिए, फिर पचास लोग का कॉपी कर लीजिए और बाद में आप एक साथ में रूम आईडी पासवर्ड हो जो भी अच्छा सा मैसेज लिखना चाहते हो, यो रूम आईडी पासवर्ड हो, जो मैप है, जो स्क्वाड वगैरह हो, चीटिंग वगैरह के रिगार्डिंग, तो वो सब आप लिख के इसमें सेंड कर सकते हो। एक बार आप नोटपैड में लिख के रख दीजिए तो बार बार आपको बस वही कॉपी करके इधर सेंड करना और रूम आईडी पासवर्ड आपको सेंड करना रहेगा। तो अच्छा से एक मैसेज भी लिख दीजिए, तो यूजर ज्वाइन करने के पहले उस ईमेल में रूम आईडी पासवर्ड और टर्म एंड कंडीशन भी पढ़ ले। और टर्म एंड कंडीशन मैंने मोबाइल में भी बताया हुआ है, वो मैं आपको आगे बता देता हूँ। तो आई होप आपको ये तो चीज़ समझ में आ गया रहेगा रूम आईडी पासवर्ड का। अब मैं बात करता हूँ जैसे कि है ना अपडेट लाइव। अभी अपडेट लाइव क्या है, तो अपडेट लाइव आप देख सकते हो, जैसे कि है ना आप लाइव मैच रखे हो तो ये दो तरीके से आप नोटिफिकेशन सेंड कर सकते हो। एक है one signal notification, one signal notification जैसे कि आप ऊपर से नोटिफिकेशन आते हैं इस तरह का ये मैंने हाई करके सेंड किया। उसी तरह आप है ना अपना अपडेट लाइव जो कि लाइव का वीडियो लिंक आप है ना इस तरह नोटिफिकेशन के थ्रू सेंड कर सकते हो और जैसे क्लिक करेगा यूजर आपका लाइव वीडियो ओपन हो जाएगा। अब ये कैसे ओपन होगा, नोटिफिकेशन का वीडियो मैंने अलग बनाया हुआ है तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वो जाके आप देख लीजिए, तो जिसके थ्रू आप अपडेट लाइव देख सकते हो। अब मैं आपको बता दूं जैसे कि वॉच लाइव वीडियो, तो ये वॉच लाइव वीडियो पे क्लिक करता हूं मैं, तो जैसे क्लिक करूंगा मेरा एक वीडियो ओपन हो जाएगा। अब ये वॉच लाइव वीडियो को मुझे चेंज करना है, इधर मुझे दूसरी लिंक लगानी है।
तो आप देख सकते हो ये मेरा वॉच लाइव का वीडियो आ गया। अब इसे मैं क्लोज करता हूँ। तो जैसे मैंने क्लिक किया, ये मैंने लिंक लगाया हुआ तो, तो आप जब भी लाइव जाओगे तो आपका वो जो भी लिंक रहेगा वो डायरेक्ट ओपन हो जाएगा और आपको मिल जाता है वो लिंक। तो इधर मैं देख सकता हूँ जैसे कि मैं है ना वापस से यूट्यूब के अंदर आता हूँ। यूट्यूब के अंदर आने के बाद मैं एक दूसरी लिंक लेता हूँ। तो आप देख सकते हो जैसे Pubg Tournament का इसे मैं शेयर मतलब शेयर मतलब कॉपी कर लेता हूँ। इधर कॉपी करने के बाद में फिर मैं वापस से एप्लीकेशन के अंदर आता हूँ। एप्लीकेशन के अंदर आने के बाद इधर आप देख सकते हो लाइव वीडियो लिंक, इधर आपको वो पेस्ट कर देना। तो ये मैंने लिंक पेस्ट कर दी और अपडेट डेटा, तो ये मैं अपडेट डेटा पे क्लिक कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो अब जब यूज़र है ना मतलब आप नोटिफिकेशन भी सेंड कर दोगे तो ऊपर से भी आप लिंक भेज दोगे। इधर भी आप देख सकते हो जैसे नोटिफिकेशन सेंड करते हो नोटिफिकेशन पे भी आप लिंक डाल के भेज सकते हो। इस पर क्लिक करोगे तो यूज़र डायरेक्ट लाइव पे चले जाएगा। और इधर हो सके यूज़र एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा है तो मतलब एप्लीकेशन को इसने ओपन कर लिया है। तो जैसे आप देख सकते हो इसके अंदर मैं देख सकते हो वॉच लाइव वीडियो, तो वॉच लाइव वीडियो पे जैसे मैं क्लिक करूँगा तो मैंने जो न्यू लिंक अपडेट की है वो सक्सेसफुली इधर वो लिंक आ जाएगी। तो यूज़र वॉच लाइव वीडियो पे क्लिक करके इधर देख सकते हो वो वीडियो को भी देख सकते हो। तो आप देख सकते हो Pubg Tournament का लिंक मेरा आ चुका है सक्सेसफुली। तो इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। अब हम आगे बढ़ते हैं जो कि हमारा लास्ट वाला वीडियो अपलोड, वीडियो अपलोड क्या है तो जैसे देख सकते हो रिजल्ट और लास्ट मैच रिजल्ट। तो इधर आप देख सकते हो ये जो कि दो वीडियो का लिंक डाला हुआ है। तो इधर आपको क्या करना है, इधर आपको यूट्यूब का लिंक डालना है, जो भी आपका लास्ट वीडियो रहेगा मैच का वो आपको डालना है। और इधर आपको एक इमेज का लिंक डालना है। अभी इमेज का लिंक क्या है तो आपको इधर क्लाउडनरी पे आना है। तो देख सकते हो जैसे मैं मेरा कंप्यूटर स्क्रीन आपको दिखता रहेगा। तो इधर क्लाउडनरी पे आने के बाद इधर आपको साइन अप करना है और इधर इमेज अपलोड करना है। इमेज अपलोड करने के बाद आपको एक लिंक मिलेगा, तो वो लिंक को आपको डालना है। तो आप इस इस तरह भी कर सकते हो और आप चाहो तो डायरेक्ट है ना आपको देख सकते हो जैसे गूगल पे सर्च करना है Pubg Tournament लिंक, ऐसा करके आप देख सकते हो पबजी पबजी पीएनजी करके आप देख सकते हो। ऐसे मैं सर्च करता हूँ, ये मैंने सर्च किया, बाद में मैं इमेज के अंदर आता हूँ। तो इमेज के अंदर आने के बाद आप देख सकते हो जैसे कि ये वाला पबजी का इमेज है, तो इसका आप देख सकते हो ये लिंक आप देख सकते हो, ये आपको कॉपी कर लेना है। इसको मैं ओपन कर लेता हूँ न्यू टैब में। तो आप देख सकते हो ये वाला इमेज इसे मैं ओपन कर लेता हूँ न्यू टैब में। जैसे आप देख सकते हो open image in new tab, तो देख सकते हो ये मैंने ओपन कर लिया। तो आप देख सकते हो ये लिंक आपको कॉपी करना है, कॉपी करके बाद में वो आपको है ना इधर भी डालना है। तो ये वीडियो का लिंक और इमेज का लिंक ये दोनों डालना है। तो जो थंबनेल रहेगा वो आपका ये रहेगा और जो वीडियो जो देख सकते हो इधर यूट्यूब का प्ले बटन है, इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपने वीडियो का लिंक डाला रहेगा वो वाला आपका वीडियो का लिंक इस तरह ये ओपन हो जाएगा। तो ये इधर आप देख सकते हो कोई भी आप गूगल से उठा के डाल सकते हो और आप खुद का कुछ क्रिएट करना चाहते हो यूनिक, मतलब कुछ ये डेटा वगैरह मतलब कुछ दिखाना चाहते हो जैसे थंबनेल में, तो वो आप अपना खुद का क्रिएट करके इधर आपको क्लाउडनरी के अंदर लॉगिन करके यहाँ इमेज अपलोड करना है। बाद में आपको इधर सक्सेसफुली लिंक मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो जब इसमें साइन अप आप कर लोगे तो इधर मीडिया एंड लाइब्रेरी लिखा हुआ है। तो मीडिया एंड लाइब्रेरी पे क्लिक करने के बाद इधर आप देख सकते हो जैसे कि वीडियो पबजी इमेज, तो इधर मैं पबजी इमेज पे क्लिक कर देता हूँ। पबजी इमेज के अंदर में चल जाता हूँ, ये फोल्डर के अंदर, ये फोल्डर के अंदर जाने के बाद आपका जो भी इमेज है इधर आप देख सकते हो, इधर अपलोड पे क्लिक करके अपलोड कर देना। तो इस तरह आपका अपलोड हो जाएगा। बाद में आप देख सकते हो जो भी इमेज पे मैं माउस रखूंगा तो इधर आपको कॉपी यूआरएल, ये वाला ऑप्शन मिलेगा। तो ये वाला आपको लेके अपने एडमिन पैनल के अंदर वो डाल के अपडेट कर देना। तो इस तरह इधर जो अपडेट हो जाएगा और वो वो भी ये ये नीचे चले जाएगा, इसके ऊपर एक और नया आ जाएगा। तो जितना चाहे उतने डाल सकते हो। तो मेरे हिसाब से आप जितना कम डालोगे ठीक रहेगा, मतलब पाँच छः डालोगे ठीक रहेगा, क्योंकि ये एयरटेबल के थ्रू कनेक्ट किया हुआ तो एयरटेबल में थोड़ा लोड होने में टाइम ले लेगा, तो जिससे ज़्यादा डालोगे तो, और क्योंकि फ्री वाला ऑलरेडी फ्री वाला हम यूज़ करेंगे तो जिससे हमारा इतना बैंडविड्थ नहीं मिलेगा तो थोड़ा स्लो रहेगा। तो इसके वजह से आप एक दो या तीन ही रखिए लास्ट मैच का, और पीछे का मैच का आप हटा दीजिए। वो हटाना कैसे, जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये हमारे रिजल्ट का एक डेटाबेस है, इसके अंदर मैंने अभी फिलहाल दो ही रखा हुआ है। तो जैसे पीछे वाला ये देख सकते हो इस तरह इसको डिलीट कर देना ये वाले रिकॉर्ड को। तो ये वाले रिकॉर्ड को डिलीट कर दोगे तो जब एप्लीकेशन वापस से ओपन करोगे तो ये नीचे वाला जो कि डिलीट हो जाएगा और ऊपर वाला एक ही दिखेगा। तो इस तरह आप चार से तीन ही दिखाइए लास्ट के, तो इससे आपका एप्लीकेशन मतलब फटाफट लोड होएगा, नहीं तो फिर आप ज़्यादा दिखाओगे तो जितने ज़्यादा वीडियो इमेज रहेगा वो लोड होने में टाइम ले लेगा। तो इस तरह आपको ये एडमिन पैनल मिलता है और आपको मैंने समाज सम, और आपको मैंने ये भी समझा दिया कि इसके अंदर अमाउंट वगैरह कैसे ऐड करना है। अब मैं आपको जैसे कि आगे लेके आता हूँ, आगे लेके आने के बाद आप देख सकते हो इधर मेरा वॉलेट बैलेंस मैच ज्वाइन, और इधर देख सकते हो ज्वाइन मैच रूल। तो इसके मैंने रूल्स लिखे हुए कि कोई भी मतलब टीम नहीं बना सकता है, कोई भी एक दूसरे को मतलब टीम बना के पीछे कोई एक दूसरे प्रोटेक्ट वगैरह करके एक दूसरे को किल नहीं कर सकता है। और है ना टाइम पे मतलब पंद्रह मिनट पहले जो भी रहेगा, जिसको भी यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा फटाफट ज्वाइन हो जाना। जो लोग ज्वाइन नहीं हो पाएंगे अब उन लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब उनको पैसा रिफंड वगैरह नहीं मिलेगा। तो पंद्रह मिनट पहले रूम आईडी पासवर्ड, तो वो सब चीज़ें मैंने लिखी हुई। तो इधर जो भी यूज़र आपका एप्लीकेशन यूज़ करेगा तो वो रूल्स देख लेगा। इधर अर्न एंड रिफर पे मैंने पाँच रुपया बोनस और पाँच रुपया साइन अप का रखा हुआ है। तो जो भी जिसको रिफर करेगा तो उसे पाँच रुपया मिलेगा, वो भी तुरंत मिलेगा, पहला मैच ज्वाइन होने पर नहीं मैंने ये रखा हुआ है, तो जिससे ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र आपका एप्लीकेशन रिफर करेंगे। और प्रोफाइल के अंदर, प्रोफाइल के अंदर आप देख सकते हो जैसे कि अंदर दो सेक्शन है, एक अपना यूज़र नेम और ईमेल एड्रेस, यही दो डेटा मैंने यूज़र से लिया हुआ है, ज़्यादा कोई डेटा नहीं लिया है। और इधर यूज़र कोई भी एडिट करना चाहता तो इधर मैं एक और नीचे लेबल लगा दूंगा for edit contact the admin. तो इधर मैंने एडिट करने का कुछ भी नहीं रखा हुआ है। तो यूज़र ईमेल वगैरह चेंज कराना चाहता है तो वो आपको कॉन्टैक्ट सपोर्ट में सपोर्ट करके वो ईमेल चेंज करेगा। तो आपको अपने डेटाबेस के अंदर जहाँ ये डिवाइस का सेक्शन है, जहाँ मैंने ईमेल का बनाया हुआ है डेटाबेस, इसके अंदर इसके अंदर आपको इसका ईमेल न्यू वाला ईमेल अपडेट कर देना है बस। उसका यूज़र नेम को देख के उसका डिवाइस आईडी लेके बाद में उसको अपडेट कर देना है। अब आपको दिखा देता हूँ जैसे वॉलेट का, अब वॉलेट का आप देख सकते हो जैसे कि वॉलेट में आप देख सकते हो इधर आपका मेरा फोर थाउजेंड वन हंड्रेड दिख रहा है, जो कि मैंने डेटाबेस के अंदर अमाउंट इतना डाला हुआ है। तो इधर आप देख सकते हो ये पेटीएम के मैंने सभी के मर्चेंट लिंक लगाए हुए हैं। अब ये मर्चेंट अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं, पेमेंट लिंक कैसे क्रिएट करते हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में यूट्यूब की मिल जाएगी, नहीं मिलेगी तो आप यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो। तो उस पर आप जैसे देख सकते हो जैसे ऐड अमाउंट, ऐड अमाउंट पे मैं क्लिक करता हूँ, जैसे पाँच रुपये में मैं क्लिक करता हूँ, ये मैं आपको अमाउंट ऐड करके दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हो इधर मैंने बाय डिफॉल्ट अभी वन रुपीज़ का लिंक लगाया हुआ है, मतलब ये एप्लीकेशन मैं डेमो का है ना डिस्क्रिप्शन में भी दूंगा, तो जो जो यूज़र लोग उसे देखना चाहते हैं तो वो देख सकते हो। और एडमिन का एप्लीकेशन का डेमो भी मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा और सारे डिटेल बताऊंगा कि एप्लीकेशन कितने दिन में बनेगा, कैसे बनेगा और उससे आप कैसे कॉन्टैक्ट वगैरह कर सकते हो, वो सब चीज़ें। और नीचे मेरा नंबर तो दिख रहा है, पर एक बार आप डिस्क्रिप्शन में विजिट करके पढ़ लीजिए कि कैसे कैसे आपको एप्लीकेशन मिलेगा और कैसे आपको कितना दिन लगेगा, मतलब दो दिन तीन दिन, तो वो सब चीज़ डिटेल वगैरह मैं आपको एकदम प्रॉपर तरीके से डिस्क्रिप्शन में मेरे वेबसाइट की लिंक रहेगी, उसमें डेमो एप्लीकेशन दोनों मिल जाएंगे। अब जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे मैं मेरा इधर आप तो जैसे आप देख सकते हो मैं बैक प्रेस करता हूँ तो ट्रांजैक्शन फेल हो जाता है और ऐड मनी पे मैं क्लिक करता हूँ। ऐड मनी पे क्लिक करने के बाद इधर अमाउंट डालना रहता है। तो इधर आप देख सकते हो मैं जो कि है ना सबसे पहले अपना ये डाल देता हूँ eight one six nine double eight double six three seven जो मेरा मोबाइल नंबर है ये मैं डाल देता हूँ। इधर मैंने by default PUBG tournament one rupees रखा हुआ है। तो उसके आपको दस लिंक क्रिएट करने, जो जो अमाउंट के पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये जितने के जितने के क्रिएट करने और वो सब मैं आपको सेट करके दे दूंगा जब आप मुझसे एप्लीकेशन बाय करोगे। उसके बाद इधर ओटीपी पूछेगा तो इधर आप देख सकते हो जो ओटीपी आया रहेगा वो पेटीएम का, जब भी आप पेटीएम का ट्रांजेक्शन करते रहोगे तो आपको पता रहेगा ओटीपी कैसे आता है। तो आप देख सकते हो मेरा ओटीपी आ चुका है और इसे मैं डाल के कंफर्म कर देता हूँ। तो जैसे आप देख सकते हो मैंने एक कंफर्म किया। कंफर्म करने के बाद आप देख सकते हो डायरेक्ट मैं वॉलेट में पूछा जाएगा मेरे वॉलेट में दस रुपया और अभी मैं इसे पे करना चाहता हूँ तो इधर मैं टिक करता हूँ। टिक करने के बाद आप देख सकते हो Pubg Tournament, तो इधर ये देख सकते हो ये मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। जैसे पेमेंट सक्सेसफुली होगा तो हमारा जो कि वापस से स्क्रीन वन लोड हो जाएगा और यूज़र को बोल जाएगा कि वो आप सक्सेसफुली ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो ये हमारा वापस से जो कि प्ले, प्ले की स्क्रीन पे आ गया। और इधर मैं आपको दिखा देता हूँ जो कि वॉलेट में पहले मेरा फोर थाउजेंड वन हंड्रेड था और अब फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो four thousand one hundred five rupees जो कि फाइव रुपीज़ मैंने ऐड किया, तो ये हमारा वॉलेट के अंदर आ चुका है। इसी तरह सभी वॉलेट के अंदर मैं ये जहाँ एक रुपया वहाँ मैं पाँच रुपये का, बीस रुपये का, दस रुपये का अलग अलग मैं मर्चेंट लिंक आपका लगा दूंगा। तो इधर आप देख सकते हो अबाउट अस में मैंने ना जो कि गूगल की लिंक लगाई हुई, तो आपकी जो भी वेबसाइट की लिंक रहेगी वो मैं लगा दूंगा, जिसके अंदर आप जो भी टर्म एंड कंडीशन वगैरह यूज़ करोगे, जो भी रखोगे वो सब चीज़ आपको लगा के मिल जाएगी। और इधर आप देख सकते हो जैसे कस्टमर सपोर्ट में मैं आपका डायरेक्ट व्हाट्सअप नंबर भी लगा सकता हूँ, आपको ईमेल चाहिए तो ईमेल लगा के भी मिल जाएगी। और आपको कोई वेबसाइट अपनी लगानी है तो डायरेक्ट जिसके अंदर आपका कस्टमर सपोर्ट वगैरह कॉन्टैक्ट ईमेल सब रहे तो वो भी आपको लगा के मिल जाएगी। तो अभी तो मैंने फिलहाल यूट्यूब चैनल का लिंक लगाया हुआ तो वो चीज़ भी आपको लगा के मिल जाएगी। तो आई होप आपको समझ में आ गया रहेगा कि एडमिन पैनल के साथ ये एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करना है। तो इस वीडियो में मैं पूरा प्रोसेस आपको बता चुका हूँ। और तो अभी आपको ये एप्लीकेशन के डेमो देखने हैं जो कि है ना ये एप्लीकेशन मैंने क्रिएट किया इसका डेमो, और आप देख सकते हो जो कि एडमिन पैनल का डेमो, तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और भी डिटेल है वो भी चीज़ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इधर रेड कलर का बटन दिख रहा है, इस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं बहुत सारे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आता हूँ जिससे आप अपना एप्लीकेशन और भी बेहतर और अच्छा बना पाए। तो thank you so much for watching this video.